हेलो फ्रेंड्स, आज हम पुरानी lace का, ये साड़ी में से बची हुई lace है, इसका रीयूज़ करेंगे। उसके लिए हमने ये कपड़ा लिया है, कपड़े की लेंथ ली है हमने 11 इंच और विड्थ ली है इसकी 9 इंच। इस तरह से हमने दो कपड़े लेने हैं और एक हमने शॉपिंग बैग का पीस लिया है इसी के बराबर। सबसे पहले नीचे हम कपड़ा रखेंगे, फिर हम शॉपिंग बैग रखेंगे और फिर इसके ऊपर फिर से कपड़ा रखकर चारों तरफ हम सिलाई लगा लेंगे। चारों तरफ सिलाई लगाने के बाद एक्स्ट्रा जो साइड में हमारा ये ये शॉपिंग बैग या फिर कपड़ा दिख रहा है उसे हम कट कर लेंगे। ये हमने कट कर लिया। अब हम इस पर जो हमारी lace है उसे लगाएंगे। इस तरह से ये देखिए, हमने सीधी इस तरह से lace को लगाना है। पहले lace के एक साइड में सिलाई लगा लेंगे और एक्स्ट्रा lace को कट कर देंगे और फिर अब हम दूसरी तरफ भी सिलाई लगा लेंगे। अब हम इसी के साथ ही बराबर में बिल्कुल मिलाते हुए दूसरी साथ में lace को लगा लेंगे। एक्स्ट्रा lace को कट करेंगे। इसी तरह से हम सभी को lace को पूरे कपड़े पर लगा लेंगे।
ये देखिए पूरे में हमने इस lace को लगा लिया है और साइड से कट करके इसे बराबर कर लेंगे। अब हम इसी के साइज़ की जिप ले लेंगे और इसे हमने उल्टा रखकर यहाँ स्टिच करना है। ये हमने स्टिच कर लिया। अब हम इस पर प्रेस स्टिच लगाएँगे। इस तरह से हमने ये देखिए जिप को एक साइड में कर लेना है और इस पर प्रेस स्टिच लगा लेनी है। ये हमने लगा ली। अब हम इसे इस तरह से ये देखिए फोल्ड कर लेंगे और जिप के दूसरी साइड भी सिलाई लगाएँगे। ये सिलाई लगा ली हमने। इस पर अब हमने प्रेस स्टिच लगानी है तो पहले इसे खोल लेंगे जिप को और अब हम इस पर देखिए इस तरह से प्रेस स्टिच लगा लेंगे। ये हमने लगा ली। अब हम इसमें रनर फिर से डाल लेंगे। अब हम इसे उल्टा कर लेंगे और इस तरह से ये देखिए जिप को ऊपर से बराबर मिलाते हुए यहाँ से एक्स्ट्रा जिप को कट कर लेंगे। अब हम साइड में इस तरह से जिप को ऊपर रखकर सिलाई लगा लेंगे। जिप को बिल्कुल ऊपर की साइड करना है हमने और फिर सिलाई लगानी है। दूसरी साइड भी इसी तरह से सिलाई लगाएँगे। अब हम एक स्ट्रिप ले लेंगे, इसे हम ऊपर से पहले फोल्ड करेंगे। कोई भी आप ले सकते हैं। ऊपर से फोल्ड करके इस तरह से साइड में रखते हुए सिलाई लगाएँगे। नीचे से थोड़ी सी एक्स्ट्रा कट करेंगे और इसे भी नीचे से फोल्ड कर लेंगे और फिर सिलाई लगाएँगे। अब हम इस स्ट्रिप को सीधा कर लेंगे और डबल फोल्ड करके इस पर सिलाई लगाएँगे।
अब दूसरी साइड भी हम इसी तरह से स्ट्रिप को लगा लेंगे। ये दोनों तरफ़ हमारी लग चुकी हैं। अब हम इसे सीधा करेंगे, ऊपर से जिप को खोल लेंगे और फिर हम इसे सीधा कर लेंगे। अच्छे से इसके कॉर्नर बाहर की साइड निकाल लेंगे। ये देखिए, ये हमारा हैंडबैग बनकर तैयार है। छोटा सा कितना सुंदर बना है ये। पुरानी lace का भी हमारा यूज़ हो गया और ये हमारा छोटा सा हैंड पर्स बनकर तैयार हो गया। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलना।